हेलो फ्रेंड्स, Aliscience के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हम स्टडी कर रहे थे प्रकाश संश्लेषण के बारे में, जिसमें हमने पढ़ लिया कि c3 चक्कर यानी केल्विन बेंसन चक्कर क्या होता है। आज हम स्टडी करने वाले हैं C4 चक्कर यानी Hatch O S लेक चक्कर। या जो C4 चक्कर है उसको Hatch O S लेक चक्कर भी कहा जाता है। और हमने पिछले वीडियो में देखा था कि जो प्रकाश शोषण होता है उससे बचने के लिए एक बीजपत्री जो पादप होते हैं उसने नई प्रक्रिया अपना ली है, जिसका नाम होता है Hatch O S लेक चक्कर या C4 चक्कर। आइए इसके बारे में जानते हैं। तो जो एक बीजपत्री पादप होते हैं यानी जो मोनोकोट प्लांट्स है, एक बीजपत्री पादप, इनको हम कहते हैं मोनोकोट प्लांट। ठीक है, जैसे इसका एग्जाम्पल हमारे पास है मक्का है, गन्ना है, गेहूं है, बाजरा है। ठीक है, इन सभी में क्या होता है, इन सभी के अंदर अगर हम पत्तियों की संरचना देखें तो उनमें ऊपरी बाह्य त्वचा होती है, ठीक है, निचली बाह्य त्वचा होती है, जिसको हम कहते हैं अधिचरम, ऊपरी अधिचरम। ये हमारे पास क्या है, ऊपरी अधिचरम है। ठीक है, इसी तरह नीचे की साइड में क्या हो जाएगी, निचली अधिचरम। इनके बीच में जो कोशिकाएं होती है उनको हम कहते हैं पर्ण मध्योतक की कोशिकाएं। इनका नाम क्या होगा, पर्ण मध्योतक की कोशिकाएं। इनमें होता है हमारे पास सहवन बंडल भी, तो यहाँ पर हमारे पास सहवन बंडल रहेगा। ठीक है, इस सहवन बंडल के चारों ओर क्या होता है, यानी सहवन बंडल में आता है जाइलम और फ्लोएम, इनके चारों ओर विशिष्ट प्रकार की कोशिकाएं होती है जो इसके अधिचरम तक फैली रहेगी। ठीक है, इस तरह इसके सहवन बंडल के चारों ओर स्थित होती है। ठीक है, इस तरह तो मैं यहाँ पर आपको केवल दो साइड में ही दिखा रहा हूँ इसमें, तो इसके सहवन बंडल को ये घेरे रखती है। अब ये तो है हमारे पास पर्ण मध्योतक की कोशिकाएं, जिनको हम कहते हैं मेजोफिल की जो सेल्स होती है, मेजोफिल सेल। इनके अलावा इनमें ये स्पेशल टाइप की होती है कोशिकाएं जो सहवन बंडल या सहवन पूल के चारों ओर होती है, तो इसको कह देंगे पुलाच्छद कोशिकाएं, पुलाच्छद कोशिकाएं, या इनको कहते हैं बंडल शीथ, बंडल शीथ सेल्स, ठीक है। अब देखें इनमें क्या होता है, जो हमारे पास पर्ण मध्योतक है यानी मेसोफिल है, उनके अंदर जो क्लोरोप्लास्ट होगा, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट है, इनमें जो ग्रेना होते हैं ना, ये वेल डेवलप होते हैं यानी अधिक विकसित होते हैं, ठीक है, अधिक विकसित होते हैं। और दूसरे हमारे पास क्या है, पुलाच्छद की जो कोशिकाएं हैं, इनमें जो ग्रेना होगा ये कम विकसित होते हैं या लगभग आप कह सकते हो अनुपस्थित होते हैं। इनमें जो क्लोरोप्लास्ट होता है ये छोटे आकार का होता है, और इनमें जो क्लोरोप्लास्ट होता है, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट है उसकी हम बात कर रहे हैं, ये इसमें बड़े आकार का होगा, तो बड़ा होगा, ग्रेना इनमें अनुपस्थित है या छोटे होते हैं। इनमें क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट छोटा होता है लेकिन ग्रेना अधिक विकसित होते हैं, कंप्लीट है। तो अब ये जो जिनमें इस तरह की संरचना पाई जाती है उन पत्तियों को हम कहते हैं क्रेंज़ एनाटोमी, क्रेंज़ एनाटोमी या क्रेंज शारीरिकी, ठीक है। अब क्रेंज का अर्थ होता है माला, ये जर्मन भाषा का शब्द है, इसके चारों ओर माले के समान है तो इसका वजह से नाम हो गया इनका क्रेंज। तो क्रेंज़ एनाटोमी ये कहलाते हैं। और ये किन में होता है, ये एक बीजपत्री पादपों में होता है जिनको हम C4 plants कहते हैं। अब ये प्लांट्स करते क्या है, तो ये प्लांट्स क्या करेंगे, जब गर्म, जो टेम्परेचर है ये अधिक होता है, अधिकतर रात दिन के समय की बात होती है, उस समय ये क्या करेंगे, ये CO2 अंदर ले लेते हैं, ठीक है। और कौन सी कोशिका में आएगा CO2, जो पर्ण मध्योतक है, मेसोफिल की सेल है, उनके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड आएगा। फिर कार्बन डाइऑक्साइड को अन्य मध्यवर्ती उत्पाद में चेंज कर लिया जाता है, अन्य मध्यवर्ती उत्पाद हो गए, ठीक है, इंटरमीडिएट कंपाउंड है, उनको उनमें चेंज कर लिया जाएगा। फिर उसके बाद में ये कंपाउंड चले जाते हैं किनके अंदर, इन सेल्स के अंदर। इन सेल का नाम क्या है, पुलाच्छद या बंडल शीथ की जो सेल्स है उसमें चले जाएंगे। अब पुलाच्छद या बंडल शीथ की सेल्स में क्या होता है कि जो इनमें जो CO2 से ये मध्यवर्ती उत्पाद बने हैं, इंटरमीडिएट बने हैं, जो मध्यवर्ती बने हैं, वो आकर इन कोशिकाओं के अंदर क्या करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड गैस को रिलीज कर देते हैं। तो इसकी वजह से क्या होगा, इन जो पुलाच्छद की कोशिकाओं के अंदर हमेशा कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा अधिक बनी रहती है, तो कार्बन डाइऑक्साइड हमेशा अधिक रहेगा, चाहे टेम्परेचर हाई हो या कम हो। इसका मतलब रूबिस्को हमेशा कौन सा काम करेगा, कार्बोक्सिलेज ही काम करेगा, वो ऑक्सीजनेज काम नहीं करेगा, यानी इनके अंदर प्रकाशिक शोषण नहीं हो पाएगा, प्रकाश शोषण नहीं होगा, फोटो रेस्पिरेशन नहीं होगा। तो देखिए CO2 जब इनमें अंदर आएगा थोड़ी सी मात्रा में हो, लेकिन यहाँ पर एक दूसरा एंजाइम काम आएगा जिसको हम कहते हैं पेपको। ठीक है, आपकी पेप रोबिस्को की जगह पर कौन सा काम आएगा, पेपको एंजाइम। ये पेपको एंजाइम होता क्या है इसके बारे में हम अभी डिटेल से पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर ये क्या करेगा पेपको एंजाइम, ये उनको जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको किसी मध्यवर्ती उत्पाद के साथ में जोड़कर मध्यवर्ती उत्पाद बना देगा। ठीक है, फिर इनको भेज देता है कहाँ पर, इनको भेज देगा पुलाच्छद की कोशिकाओं में। फिर पुलाच्छद की कोशिकाओं के अंदर वो मध्यवर्ती उत्पाद क्या करेगा, CO2 release कर देगा। तो इनके अंदर हमेशा CO2 की मात्रा अधिक बनी रहती है, तो इनमें जो रुबिस्को रहेगा वो हमेशा एक ही प्रकार का कार्य करेगा। ठीक है, तो चलिए अब हम जानते हैं कि ये C4 चक्कर होता क्या है, इसकी क्रियाविधि कैसे होती है। ओके, तो अब हम C4 चक्कर की क्रियाविधि के बारे में डिटेल से जानते हैं। हमारे पास दो प्रकार की कोशिकाएं हैं। पहली है मेसोफिल सेल्स, यानी हम बोल देंगे पर्ण मध्योतक की कोशिकाएं। ठीक है, दूसरी है हमारे पास बंडल सीथ, बंडल सीथ की कोशिकाएं। ठीक है, अब या पुलाच्छद की कोशिकाएं उनको कहते हैं। इनमें देखें क्या होता है, जो पर्ण मध्योतक की कोशिकाएं हैं उनके अंदर होता है phospho enol pyruvate, phosphoenol pyruvate. ठीक है, इसमें क्या होते हैं, तीन कार्बन होते हैं, इसको हम शॉर्ट में कहेंगे PEP, phosphoenol pyruvate को। इसकी संरचना कुछ इस प्रकार होती है, इनमें सी डबल ओ माइनस होता है, फिर सी है, इसके साथ में फॉस्फेट जुड़ा हुआ, ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, और सी एच टू ये डबल बॉन्ड से। तो ये है फॉस्फोइनोल पायरुवेट। अब इसके साथ में देखें क्या होता है, जो सी ओ टू है ये आके इसके साथ में जुड़ेगा, कम सांद्रता होगी तो भी जुड़ जाएगा। इसमें एंजाइम आता है पेपको, ठीक है, फॉस्फोइनोल पायरुवेट कार्बोक्सिलेज। इसमें ऑक्सीजनेज नहीं है, ध्यान रखना, ओ का मतलब ऑक्सीजनेज नहीं है, ओ मैंने स्मॉल लिखा है इस वजह से। तो पेपको इसका नाम है, फॉस्फोइनोल पायरुवेट कार्बोक्सिलेज। ये इसके साथ में जुड़ जाएगा और जुड़कर बना लेता है ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल, ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल जिसको हम कहते हैं ओ ए ए दूसरा नाम। ठीक है, इसमें कितने कार्बन होते हैं, देखो तीन कार्बन पहले से, एक चार कार्बन, तो ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल में चार कार्बन होते हैं। इसकी संरचना कुछ इस प्रकार होती है, C H C double O H, फिर है सी डबल बॉन्ड ओ, फिर हो गया C H two C double O H.
ठीक है, देखें यहाँ पर H दिखाते हैं तो ये पायरुविक अम्ल बन गया, H नहीं दिखा रहा हूं मैंने यहाँ पर नेगेटिव दिखाया तो ये पायरुवेट बन गया। तो देखें C double O H, C double O H यहाँ पर भी है, C double bond O, C double bond है, सी एच टू है, सी एच टू है। ये जो जुड़ रहा है C double bond C O two, ये यहाँ जुड़ेगा और कार्बोक्सिलेज बनाएगा। कंप्लीट है। इसके पश्चात देखें इसमें क्या होता है, फॉस्फेट है, ये बाहर निकल जाएगा इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के रूप में, अकार्बनिक फॉस्फेट के रूप में। फिर ये जो ऑक्जेलिक ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल है ये परिवर्तित हो जाता है किसमें, मेलिक अम्ल में। ठीक है, और मेलिक अम्ल है उसमें भी कितने कार्बन होते हैं, चार कार्बन होते हैं। मेलिक अम्ल में चार कार्बन होंगे। कंप्लीट है। ऑक्जेलो एसिटिक एसिड है ये मेलिक अम्ल में चेंज हो रहा है, तो इसमें चार कार्बन, इसमें भी चार कार्बन है। अब देखिए इसमें कार्बन में क्या होता है, इसमें हमारे पास सी डबल ओ एच है, सी डबल ओ एच है, फिर ये जो है सी डबल बॉन्ड ओ ये चेंज हो जाता है सी एच ओ एच में, फिर है सी एच टू और फिर है सी डबल ओ एच। अब देखो स्पेशल क्या हुआ, यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ में दो हाइड्रोजन जुड़ गए। अब ये हाइड्रोजन आएंगे कहाँ से, तो हाइड्रोजन देने का काम कौन करता है, N A D H two करता है, और ये किस में चेंज हो जाएगा, एन ए डी में। ठीक है, तो अब इसमें जो एंजाइम काम आएगा, देखिए इसमें हाइड्रोजन की कमी हो रही है ना, तो एंजाइम कौन सा काम आ जाएगा, डी हाइड्रोजिनेज एंजाइम है वो यहाँ काम आएगा। कंप्लीट है। फिर जो मेलिक एसिड है ये कहाँ बन रहा है, ये सब प्रक्रिया हो रही है पुलाच्छद के जो हमारे पास है पर्ण मध्योतक या मेसोफिल की कोशिकाएं। फिर ये यहाँ से निकल कर चला जाता है किसमें, मेलिक एसिड है ये इसमें से निकल कर बंडल शीथ है जो पुलाच्छद की कोशिकाएं हैं उसमें चला जाता है मेलिक अम्ल। ठीक है, मेलिक अम्ल को ले जाने के लिए कोई एंजाइम की आवश्यकता नहीं है, तो यहाँ कोई एंजाइम नहीं दिखाएंगे, इसमें चार कार्बन है। फिर ये क्या करता है, मेलिक अम्ल ये चेंज हो जाता है पायरुवेट में, पायरुवेट में चेंज हो जाता है, या पायरुविक अम्ल भी लिख सकते हो। तो देखिए इसमें चार कार्बन होते हैं और पायरुवेट में तीन कार्बन होते हैं। इसका मतलब यहाँ पर एक कार्बन की कमी हुई, वो सी ओ टू के रूप में हो जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में निकल गई। अब ये सी ओ टू चली जाती है किसमें, ये चली जाएगी c3 चक्कर में। ठीक है, c3 चक्कर में जाएगी, केल्विन चक्कर में जाएगी। फिर ये पायरुवेट दोबारा वापस आ जाता है कहाँ पर, जो बंडल शीथ की कोशिकाएं हैं उनमें आ जाता है। ठीक है, तो देखें बंडल शीथ की कोशिकाएं नहीं, सॉरी मेसोफिल की कोशिकाओं के अंदर पायरुवेट दोबारा आ जाएगा। तो बंडल शीथ में तो इतना ही हुआ, केवल मेलिक एसिड पायरुविक एसिड में चेंज हुआ, सी ओ टू निकाल दिया। ठीक है, अब देखो सी ओ टू निकालने के लिए एंजाइम कौन सा चाहिए, तो देखो कमी हो रही है तो डी कह देंगे, किसकी, सी ओ टू के कार्बन की, तो कार्बोक्सिलेज। तो यहाँ पर जो एंजाइम काम आएगा उसका नाम होगा डी कार्बोक्सिलेज एंजाइम।
ठीक है, फिर पायरुवेट बन गया। पायरुवेट कहाँ आ जाएगा? मेसोफिल की सेल के अंदर आ गया। अब ये पायरुवेट चेंज हो जाता है किसमें? वापस फॉस्फोइनोल पायरुवेट में। तो देखें इसकी संरचना कुछ इस प्रकार रहती है। पायरुवेट यहाँ पर हम एच नहीं दिखा रहा हूँ और डबल बॉन्ड ओ ये है सी एच थ्री, ठीक है। तो देखें यहाँ पर इसकी संरचना में और उसकी संरचना में अंतर किसका है? यहाँ पर फॉस्फेट है, वहां पर फॉस्फेट नहीं है, तो फॉस्फेट जुड़ जाएगा इस पायरुवेट के साथ में। तो फॉस्फेट देने का काम कौन करेगा इसको? जो एटीपी होता है ये फॉस्फेट देगा और ये बना लेगा एडीपी प्लस आई। जो फॉस्फेट है वो यहाँ चला गया, एटीपी है ये एडीपी बना लेगा, फॉस्फेट इसके पास चला गया। तो देखो एटीपी काम आ रहा है, तो यहाँ पर एंजाइम कौन सा होगा? बेझिझक आंख में इसके लिख सकते हो काइनेज एंजाइम। जहां पर भी एटीपी एडीपी बनाता हो या एडीपी एटीपी बनाता हो वहां पर काइनेज एंजाइम काम आता है। कंप्लीट है। और ये वापस क्या बन गया? फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बन गया। इस प्रकार CO2 को इन मध्यवर्ती उत्पाद के रूप में चेंज करके किसके पास भेज दिया? बंडल शीथ की कोशिकाओं के पास। तो बंडल शीथ की कोशिकाओं में कभी भी क्या होती है? CO2 की कमी नहीं होती। कंप्लीट है। और हमेशा CO2 बना रहता है। तो यहाँ पर जो c3 चक्कर में काम आएगा वो कौन सा एंजाइम होगा? वो रूबिस्को होगा। कंप्लीट है। यहाँ पर कौन सा काम आ रहा है? पेपको आ रहा है। कंप्लीट है।
चक्कर कह देते हैं। अब देखें।
कंप्लीट है। तो इस वीडियो में हम स्टडी इतना ही करेंगे। अगले वीडियो में हम जानेंगे कि जो सी ए एम पथ क्या होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसको अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और जो वीडियो है उसको लाइक करें। धन्यवाद।